Rajasthan में कुछ ही वक्त में चुनाव होने वाले हैं और rajasthan की पॉलिटिक्स दिन पर दिन दिलचस्प होती जा रही है। आप सभी जानते हैं कि rajasthan कांग्रेस में खूब उठापटक मची हुई है। अगर हम बात करें अशोक गहलोत की और बात करें सचिन पायलट की, तो इनके बीच जो रस्साकशी चल रही है वो जगजाहिर है। प्रदेश कांग्रेस भली भांति ये जानती है कि किस तरीके से उनकी ही पार्टी में दो धड़े बटे हुए हैं। अगर बात करें दूसरी बड़ी पार्टी यानी bjp की, तो rajasthan bjp में भी सब कुछ ठीक है ऐसा कतई नहीं है। Rajasthan की राजधानी जयपुर में चल रही bjp के राष्ट्रीय पदाधिकारियों की बैठक का आज अंतिम दिन है। शुक्रवार को पीएम मोदी ने बैठक को संबोधित किया। इसके बाद राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने ये साफ कर दिया कि rajasthan विधानसभा चुनाव 2023 में bjp का चेहरा पीएम नरेंद्र मोदी और कमल का फूल ही रहेंगे। लेकिन वसुंधरा समर्थकों को ये रास नहीं आया और यहीं से आया है कहानी में ट्विस्ट। वसुंधरा समर्थकों ने पीएम नरेंद्र मोदी को चेहरा मानने से इनकार कर दिया है। एक वसुंधरा समर्थक नेता ने ये तक कह दिया है कि वसुंधरा राजे की अनदेखी से विधानसभा चुनाव में बहुत बड़ा नुकसान bjp को झेलना पड़ सकता है। वसुंधरा राजे का rajasthan में क्रेज है। विरोधी गुट वसुंधरा पर नकेल कसने की कोशिश कर रहा है। आपको बता दें कि जेपी नड्डा ने पुनिया के साथ बैठक भी की है। वसुंधरा समर्थकों के तेवर देखकर शुक्रवार देर रात राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और बीएल संतोष ने प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया के साथ अलग से एक बैठक की, अलग से एक मीटिंग की, जिसमें प्रदेश के मौजूदा सियासी हालातों का फीडबैक लिया। दरअसल समर्थक विधायक एवं नेता वसुंधरा राजे को rajasthan की सियासत में पायलट जैसी स्थिति में नहीं देखना चाहते। समर्थकों का ये आरोप है कि शेखावत और पुनिया बार-बार पीएम मोदी का नाम आगे कर सीधे तौर पर वसुंधरा को टारगेट कर रहे हैं। पीएम नरेंद्र मोदी ने bjp की मीटिंग को संबोधित किया था और कहा साफ तौर पर कि संगठन व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाओं से कहीं ज्यादा बड़ा है। वंशवाद और परिवारवाद के कीचड़ में कमल खिला है। वसुंधरा समर्थक इसे कटाक्ष के तौर पर मान रहे हैं। rajasthan bjp अध्यक्ष सतीश पुनिया के एक समर्थक नेता ने कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के समर्थकों को भी एक संदेश दिया गया है कि व्यक्तिगत वफादारी उन्हें किसी तरह का लाभ नहीं देने वाली है। इससे किसी तरह का कोई लाभ नहीं मिलने वाला है आपको। वसुंधरा समर्थक गुटबाजी को हवा दे रहे हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा चाहते हैं कि प्रदेश इकाई में मतभेदों को दूर किया जाए।
bjp की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक शुक्रवार से rajasthan के जयपुर में शुरू हो गई और इस तीन दिवसीय सम्मेलन में राष्ट्रीय पदाधिकारियों के साथ स्टेट यूनियंस के प्रभारियों की पार्टी साफ तौर पर ये संदेश देने की कवायद में जुटी है कि संगठन व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाओं से कहीं ज्यादा बड़ा है। जानकारों का कहना है कि rajasthan bjp में सीएम फेस नहीं बनाए जाने से वसुंधरा राजे बेहद नाराज हैं, खफा हैं। वसुंधरा राजे ने bjp की हाई लेवल बैठक से पहले पूर्व उपराष्ट्रपति भैरव सिंह शेखावत की पुस्तक धरती पुत्र का विमोचन किया था और इस दौरान वसुंधरा राजे ने शायरी से अपने सियासी विरोधियों पर जमकर निशाना भी साधा। वसुंधरा राजे ने कहा, जिन पत्थरों को हमने दी थी धड़कनें, उनको जुबान मिली थी तो हम पर ही वो बरस पड़े। वसुंधरा राजे का साफ संदेश था कि जिन लोगों को वो राजनीति में लेकर आई हैं, आज वो ही उनकी मुखालफत कर रहे हैं, उससे वो आहत होने वाली नहीं है। पूर्व सीएम के सियासी तेवरों से साफ है कि सीएम पद से कोई समझौता कम से कम वसुंधरा राजे सिंधिया तो नहीं करेंगी। और अब इसी को लेकर rajasthan की राजनीति हो गई है बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग। चाहे वो कांग्रेस हो चाहे वो bjp हो, दोनों में अपने अपने गुट भी, इन दो पार्टियों के अंदर भी अपनी अपनी पार्टियां बन गई हैं। अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच जितनी खींचतान है वो साफ देखी जा चुकी है कई बार मीडिया के सामने भी। और अब वसुंधरा राजे का जो पूरा एक गुट है, जो समर्थक हैं, वो किसी भी सूरत में नहीं चाहते कि rajasthan में जब चुनाव हो, विधानसभा चुनाव हो, तो उन चुनावों में चेहरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हो।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।